दोस्तों, अगर आपको बवासीर है यानी कि पाइल्स है तो पाइल्स को सही करने के लिए सबसे अच्छी सामग्री है अजवाइन। ये अजवाइन आपकी बवासीर कैसी भी हो, खूनी हो, बादी वाली हो, कैसी भी हो, आपकी बवासीर बिल्कुल जड़ से सही होगी। और जो मैं आपको तरीका बताऊंगी इस वीडियो में, अगर आपने उस तरीके का इस्तेमाल किया अजवाइन को, उस तरीके से इस्तेमाल किया अजवाइन को, तो आपकी जो बवासीर है बिल्कुल सही हो जाएगी और जीवन में कभी दोबारा आपके पाइल्स होगी ही नहीं। दोस्तों, जब पाइल्स हो जाता है यानी कि जो हमारे एनस में जो मस, जो नसें होती हैं वो नसें फूल जाती हैं, वही मस्सा का रूप ले लेती हैं। और जब नसें फूल जाती हैं, जब बवासीर के जो मस्से बन जाते हैं, तो उनमें फिर बहुत ज़्यादा खुजली होती है, बहुत ज़्यादा दर्द होता है और जब सुबह फ्रेश होने जाएं तो उसमें से ब्लड भी निकलता है। तो आप घबराएं बिल्कुल नहीं, जब आप इसका इस्तेमाल करोगे तो आपको आराम खुद ब खुद देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको लेना है अजवाइन। अजवाइन आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है, यानी कि खाए पिए खाने को अच्छे से पचाता है, पेट में गैस कब्ज बिल्कुल भी नहीं बनने देता है। आपको क्या करना है, सबसे पहला तरीका ये है, एक गिलास पानी लीजिए, इसमें आप डाल दीजिए एक छोटा चम्मच अजवाइन। ये देखिए, जो हम रोज़ में इस्तेमाल करते हैं चम्मच, वही चम्मच मैंने लिया है। तो बिल्कुल एक छोटा चम्मच आपको डालना है अजवाइन। अब इसमें हम दूसरी सामग्री डालेंगे, एक चम्मच सौंफ। अब दोनों चीज़ें ऐसी हैं कि ये आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करेंगी और जो कुछ भी खाना खाएंगे वो खाने को ये पचाएगा और आपके जो बवासीर, जो पाइल्स है, पाइल्स की सूजन को, दर्द को, खुजली को ये जड़ से ख़त्म करेगा। क्योंकि जैसे ही आप इसका इस्तेमाल करना स्टार्ट कर देंगे, आपके पाइल्स की सूजन भी चली जाएगी और जो मस्से आपके बड़े-बड़े हो रखे हैं वो मस्से भी आपके, यानी कि मस्सों की सूजन आपकी जाने लगेगी। तो यहाँ मैंने एक चम्मच भर करके डाल दिया है सौंफ। आप मोटी वाली या पतली वाली जो भी सौंफ है आप डाल दीजिए। अब आप सभी लोग जानते हैं अगर हम सौंफ का सेवन करते हैं तो ये आपके पेट को भी क्लीन रखेगा, आपके आंतों को भी क्लीन रखेगा और आपके पेट में गैस कब्ज अफारा को नहीं होने देता है और रात को नींद भी अच्छी आती है सौंफ के सेवन से, ठीक है। यानी कहने का मतलब है आपकी फुल बॉडी में ये आराम देगा। जब हमारा पेट सही होगा तो दोस्तों बवासीर हो ही नहीं सकती है, है तो वो ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि बवासीर होती कैसे है, आजकल क्या होता है, बाहर का जंक फूड ज़्यादा सभी लोग पसंद करते हैं, तो बाहर के खाने की वजह से क्या होता है, बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले वाला, बहुत ज़्यादा जंक फूड, मैदे वाली चीज़ें, पैकेट वाली चीज़ें अगर आप खा रहे हैं, बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, तो यही चीज़ें पेट में फिर सड़ती हैं और फिर कब्ज बनाती हैं, यानी कि पेट आपका अच्छे से साफ़ नहीं होता है और फिर इसी वजह से आपके बवासीर हो जाती है।
अगर आपका पेट हमेशा अच्छे से साफ होता रहता है तो आपके बवासीर कभी नहीं होगी, मैं ये सच बता रही हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने सारी सामग्री इसमें डाल दिया, सौंफ और अजवाइन। अब इसमें जब एक उबाल आ जाए तो धीमी आंच में इसको पाँच मिनट तक पकाइए ताकि सारा अर्क हमें अजवाइन और सौंफ का इस पानी में मिल सके और फिर इसका हम फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों एक तो तरीका ये हो गया, तो चलिए इसको हम क्या करते हैं, पका करके इसको छान लेते हैं। तो यहाँ पे इसे हमने छान लिया, काढ़ा हमारा तैयार है। अब आप इस काढ़े को नियमित रूप से इसको आप सुबह सुबह आप इसको खाली पेट पीजिएगा या फिर रात में सोने से पहले पी लीजिए, आपको पूरा फ़ायदा मिलेगा आपके बवासीर में, आपके पाइल्स में। अब यहाँ पे आपको मैं दूसरा तरीका बताती हूँ, इसे तो आप सिप सिप करके पी जाइए। अगर आप इस तरीके से काढ़े को पी सकते हैं तो काढ़ा पी लीजिए, नहीं तो मैं दूसरा तरीका और एक बताती हूँ। अगर आप अजवाइन को दूसरे तरीके से इस्तेमाल करना चाहते हैं तो दूसरा तरीका है, आप छाछ ले लीजिए एक गिलास और उस छाछ में आप इस अजवाइन को तवे पर भून करके, अजवाइन को पीस करके, अजवाइन का पाउडर छाछ में मिला करके पी ली, पी लीजिए, तो आपको पूरा फ़ायदा मिलेगा आपकी पाइल्स में। अब तीसरा तरीका ये है कि आप इस अजवाइन को भून लीजिए तवे पर, यानी कि रोस्ट कर लें। रोस्ट करने के बाद में इसको पीस लीजिए। पीसने के बाद में थोड़ा सा गुड़ लीजिए, गुड़ में अजवाइन को डालिए और इसके छोटे-छोटे से लड्डू बना लीजिए। रोज़ नियमित रूप से शाम को सोने से पहले एक लड्डू खा लीजिए और सुबह आप देखना आपका पेट बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, साफ हो जाएगा और आपके पाइल्स में दर्द वगैरह, सूजन वगैरह भी आपकी ख़त्म होगी और पेट में गैस, कब्ज, अफारा की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दूसरा तर-, तीसरा तरीका ये मैंने बता दिया है, आप लड्डू बना करके भी खा सकते हैं। तीन तरीका बता दिया है, आपको जैसे भी पसंद हो, यानी जो भी तरीका पसंद हो उस तरीके से आप इस अजवाइन का आप क्या करें, सेवन कर लें। अगला तरीका ये है कि आप अजवाइन की चाय भी पी सकते हैं, यानी कि एक चम्मच अजवाइन को लीजिए और एक गिलास पानी में डालिए, पाँच मिनट तक खौला लीजिए और अजवाइन को छा यानी कि काढ़े को छान लीजिए, तो खाली अजवाइन की चाय भी आप पी सकते हो। तो नियमित रूप से आपको इसका सेवन करना है। आप देखना आपकी जो पाइल्स है, जो बवासीर है, वो जड़ से ख़त्म होगी और दोबारा से कभी होगी ही नहीं। क्योंकि भाई जब आपका पेट साफ रहेगा, आपके कब्ज की प्रॉब्लम नहीं होगी, तो आपकी बवासीर भी नहीं होगी। इसके साथ साथ आपको क्या करना है, इस नुस्खे का तो सेवन करना ही करना है। दूसरा आपको क्या करना है, हरी सब्जियों का सेवन करना है, ठीक है। हरी सब्जियों के बाद में आपको जो दालें हैं, दालों का भी सेवन करना है। बादी वाली दालें ना लें, जो दालें आपको बादी बदीली दालें नहीं है, जैसे कि मूंग की दाल है वो आप खाइए, मसूर की दाल, मतलब आप ऐसी दालें खाइए जिसमें बादी ना हो, आप वो दालों का सेवन करिए, इससे आपका पेट साफ रहेगा। दूसरा, आपको क्या करना, थोड़ा सा जॉगिंग वगैरह किया करिए ताकि आपके बवासीर हो ही नहीं, क्योंकि जब आप जॉगिंग करेंगे तो जो कुछ भी खाते हैं वो भी अच्छे से पच जाएगा, ठीक है, और आपकी बॉडी भी थोड़ी चल जाएगी। तो आप इसका नियमित सेवन करिए और आप देखना आपकी पाइल्स बिल्कुल अच्छी हो जाएगी, बवासीर बिल्कुल जड़ से आपकी ख़त्म होगी और दूसरा दोबारा से होगी ही नहीं। अगर आप इतना कर लेते हैं, ये स-, आपको ये जो अजवाइन का पानी, अजवाइन का चाय मैंने आपको बताया है, एक तो तरीका मैंने आपको बना करके दिखा दिया है और सारे तरीके मैंने आपको बता के बता दिए हैं ना, बोल के बता दिए हैं। तो आप इनमें से कोई सा भी तरीका इस्तेमाल करिए, आपकी पाइल्स बिल्कुल जड़ से ख़त्म होगी, ठीक है। थोड़ा सा परहेज कर लेना बस भाई, बिल्कुल टर्न हो जाएंगे। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, चैनल subscribe करें। मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।